Hello everyone, welcome back to my channel. आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ hanging lamp and hanging lantern tutorial video, जो कि मैंने काफ़ी दिन पहले तैयार किया था। और आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आने वाला है। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ। और नीचे दी हुई जो बेल बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी दी हुई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
मेरे पास एक इलेक्ट्रिक वायर था जिसे मैंने ऐसे रोल शेप में कट कर लिया और इसे सेलो टेप के मदद से जॉइन कर लिया है। ऐसा दो मैंने रिंग तैयार कर लिया है। लैम्प तैयार करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ दो टेबल मैट। कॉल के मदद से मैं ये जो दो टेबल मैट है इसे जॉइन कर ले रही हूँ।
मेरा एक पुराना स्वेटर था जिसे मैंने कट कर लिया है और उसे अभी इस मैट के ऊपर मैं स्टिक कर रही हूँ।
दोस्तों पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपको आइडिया अच्छे से मिल जाएगा कि मैंने ये जो लैम्प शेड है इसे किस तरीके से तैयार किया है। मैं यहाँ पे फेविकॉल यूज़ कर रही हूँ, लेकिन बेहतर यही होगा कि आप इसके लिए हॉट ग्लू गन यूज़ करें। अगर नहीं है तो आप फेविकॉल यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ग्लू गन तो है लेकिन वो जो हॉट ग्लू स्टिक है वो नहीं था, तो इसके लिए मैं वो यूज़ नहीं कर पाई।
फेविकॉल ड्राई होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे सेलो टेप के मदद से ये जो रिंग है उसे अच्छे से स्टिक कर दिया है।
अब इस लैम्प को एक बेहतर लुक देने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एक ये वाला जरी वाला एक लेस और कुछ जूट रोप। ये जो लैम्प शेड है इसे तैयार करने के लिए मेरे पास जो भी घर में अवेलेबल था बचा कुचा चीज़ें मैंने उसी से इस लैम्प शेड को तैयार किया। अलग से इसे तैयार करने के लिए मैं बाहर से कुछ भी खरीदी नहीं, तो ये जो जरी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये लिमिटेड था, तो इसलिए मैं यहाँ पे जूट रोप का भी इस्तेमाल कर रही हूँ।
हम एक्रेलिक पेंट के मदद से इस जूट रोप के ऊपर थोड़ा सा डिज़ाइन कर देंगे। से इस लैम्प शेड को अंदर से अच्छे से मैंने कवर कर दिया है ताकि मैंने जो मैट यूज़ किया था टेबल मैट वो ना दिखे, तो वो प्रोसेस मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया है। आप इसका जो मेजरमेंट है क्लॉथ का मेजरमेंट लेके अंदर से अच्छे से इसे फिक्स कर सकते हैं with the help of Fevicol. छोटा सा राउंड शेप का कार्डबोर्ड मैंने लिया है और उसके ऊपर ऑलरेडी जूट से रैप कर दिया है। और बल्ब के जो होल्डर है उसी साइज़ का मेजरमेंट लेके मैंने इस कार्डबोर्ड के सेंटर में एक छोटा सा राउंड शेप का कट कर लिया है। कुछ इस तरीके का स्टिक्स था तो मैंने क्या किया, ये जो स्टिक है उसे अपने हिसाब से मेजरमेंट करके उसे कट कर लिया और कुछ इस तरीके से ये जो कार्डबोर्ड है इसके अंदर इसे फिक्स कर लिया है। ये जो होल्डर हमने तैयार किया है इसे इस लैम्प शेड के ऊपर फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एमसील। अगर आप एमसील के मदद से इसे अच्छे से फिक्स कर देंगे तो ये थोड़ा मजबूत हो जाएगा और निकलने का चांस नहीं रहेगा। इस लैम्प शेड का एक मेजरमेंट मैंने ले लिया है और उसी मेजरमेंट पे एक चार्ट पेपर मैंने कट कर लिया है और उसे सेंटर से कुछ इस तरीके से कट करके इस शेड के ऊपर अच्छे से ढक देंगे।
तो यहाँ पे हमारा लैम्प शेड तैयार हो चुका है। आप इसे कुछ इस तरीके से एज अ हैंगिंग लैम्प भी यूज़ कर सकते हैं या फिर StandingLamp या Floor Lamp की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा दूसरा DIY है Hanging Lantern, जिसे तैयार करने के लिए मैंने कुछ इस तरीके का रोप ले लिया है वाइट कलर में। जो पहला प्रोसेस मैं कर रही हूँ इसे कहते हैं बॉक्स not.
तो दोस्तों ये वाला वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। तब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ आपसे एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।